पिछली कड़ी में हमने हूण कबीलों के मंगोलिया से निकलकर मध्य एशिया से लेकर अफगानिस्तान तक के क्षेत्र में जाकर बसने, उनके एक कबीले का तुर्क नामकरण होने, तुर्कों द्वारा इस्लाम स्वीकार करने तथा बगदाद के खलीफाओं के तख्ते पलटकर अनेक स्वतंत्र तुर्की राज्यों की स्थापना करने के इतिहास की चर्चा की थी। इस कड़ी में हम हूण जाति के पड़ोस में बसने वाली Mangol जाति के उद्भव एवं प्राचीन इतिहास की चर्चा करेंगे। दर्शकों को स्मरण होगा कि इस धारावाहिक की प्रथम कड़ी में हम यह बता चुके हैं कि तुर्कों एवं मंगोलों के रक्त मिश्रण से मुगलों का जन्म हुआ था। इसी कारण हम तुर्कों एवं मंगोलों के इतिहास पर संक्षिप्त चर्चा कर रहे हैं। जिस समय हूण मंगोलिया से निकलकर बाल्हिक देश की तरफ जाने आरंभ हुए थे, उस समय उनके पड़ोस में उनके ही जैसी एक और घुमक्कड़ तथा पशुपालक जाति निवास करती थी, जिन्हें Mangol कहा जाता था। आधुनिक काल के इतिहासकारों के अनुसार Mangol चीन के उत्तर में स्थित गोबी के रेगिस्तान में रहने वाली घुमंतु एवं अर्ध सभ्य जाति थी। हूणों की तरह मंगोलों की जनसंख्या भी बहुत विशाल थी। मंगोलों के नाम पर यह क्षेत्र मंगोलिया कहलाता था। हूणों के मंगोलिया से निकलकर मध्य एशिया में फैल जाने के सैकड़ों साल बाद भी Mangol जाति के लोग पशु चराने वाले घुमक्कड़ कबीलों के रूप में रहते थे। जंगली पशुओं का शिकार करना और भेड़ें तथा घोड़े पालना इस समुदाय के मुख्य व्यवसाय थे। मंगोलों की कोई स्थायी बस्तियां नहीं थीं। Mangol जाति के लोग बहुत गंदे रहते थे और सभी प्रकार के पशुओं का मांस खाते थे। एक Mangol निरंतर 40 घंटे तक घोड़े की पीठ पर बैठकर यात्रा कर सकता था। मंगोलों में स्त्री संबंधी नैतिकता का सर्वथा अभाव था, किंतु वे मां का सम्मान करते थे। Mangol जाति विभिन्न कबीलों में बटी हुई थी, जिनमें परस्पर शत्रुता रहती थी। बारहवीं शताब्दी ईस्वी में उन्हीं कबीलों में से एक कबीले का सरदार येसुगाई था, जिसने एक अन्य कबीले के सरदार की औरत को छीन लिया। Mangol सरदारों को खान तथा उनकी औरतों को खातून कहा जाता था। येसुगाई की खातून के पेट से ईस्वी ग्यारह में एक लड़के का जन्म हुआ, जिसका नाम तेमुचीन रखा गया।
चीन में प्रचलित कुछ दंत कथाओं के अनुसार तेमुचीन का जन्म ओमन नदी के तट पर स्थित दिलम बोल्डक नामक शहर में हुआ था। जन्म के समय इस बालक की हथेली पर घने बाल थे और उसकी मुट्ठी में रक्त तथा मांस का पिंड था। इन दंत कथाओं के अनुसार यह बालक जन्म के समय रोया नहीं था, अपितु उसने भयानक चीत्कार किया था, जिसे सुनकर प्रसव कराने वाली दाइयाँ डर गईं। इस कारण लोगों में यह धारणा बन गई कि खातून के पेट से शैतान ने जन्म लिया है। जब येसुगाई खान मर गया, तब उसकी खातून एवं बच्चों को शत्रुओं के भय से कबीला छोड़ना पड़ा और मेहनत मजदूरी करके अपना पेट भरना पड़ा। किंतु जब येसुगाई का पुत्र तेमुचीन बड़ा हुआ तो वह अद्भुत लड़ाका सिद्ध हुआ। उसमें युद्ध करने एवं अपने साथियों का नेतृत्व करने की अद्भुत क्षमता थी। विश्व इतिहास में तेमुचीन को चंगेज खां के नाम से जाना जाता है। जब चंगेज खां का पहला विवाह हुआ तो उसकी पत्नी बोल्टे का विवाह के तुरंत बाद एक शत्रु कबीले के सरदार ने अपहरण कर लिया। चंगेज खां की पत्नी कई महीनों तक शत्रु कबीले के सरदार के पास रही। कुछ समय बाद चंगेज खां अपनी पत्नी को छुड़ाकर ले आया। चंगेज खां की इस पत्नी ने कुछ समय बाद एक पुत्र को जन्म दिया, जिसका नाम जोची रखा गया। चंगेज खां को जोची के वास्तविक पिता के संबंध में संदेह था। फिर भी चंगेज खां ने जोची को अपने पुत्र के रूप में पाला। जोची भी बड़ा होकर चंगेज खां की तरह बड़ा वीर योद्धा सिद्ध हुआ तथा उसने विभिन्न युद्धों में अपने पिता चंगेज खां की बड़ी सहायता की। चंगेज खां ने मंगोलों के विभिन्न कबीलों को संगठित करके एक विशाल सेना का गठन किया तथा मंगोलों को विश्व की सबसे बड़ी सैनिक शक्ति में बदल दिया। चंगेज खां की चौदह पत्नियों एवं उपपत्नियों के नाम मिलते हैं, जबकि वास्तविक संख्या इससे भी अधिक बताई जाती है। इन पत्नियों एवं उपपत्नियों से चंगेज खां को ढेरों बेटे बेटी प्राप्त हुए। चंगेज खां ने अपने साम्राज्य को विभिन्न खानेटों में विभक्त किया तथा प्रत्येक खानेट को चंगेज खां के एक पुत्र द्वारा शासित किया गया। जिस प्रकार छठी शताब्दी ईस्वी के मध्य में बूमिन ने तुर्कों का शक्तिशाली संगठन स्थापित किया और उसके वंशजों ने लगभग संपूर्ण मध्य एशिया पर अधिकार कर लिया, उसी प्रकार चंगेज खां ने बारहवीं शताब्दी के अंत में मंगोलों को आधे से अधिक संसार पर अधिकार करने के लिए तैयार कर लिया।
मंगोलों की सेना एक रात्रि में 20 मील से अधिक का मार्ग तय कर लेती थी। Mangol सैनिक तेज़ी से दौड़ते हुए घोड़े की पीठ पर बैठकर अपने शत्रुओं को तीरों से मार डालते थे। Mangol सैनिक जितने मज़बूत लड़ाके थे, उतने ही अधिक क्रूर एवं हिंसक थे। वे जहाँ कहीं भी गए, उन्होंने वहाँ की सभ्यता के समस्त चिन्हों को नष्ट कर दिया। बारहवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी तक संपूर्ण एशिया एवं यूरोप में Mangol आक्रमणों का भय एवं आतंक व्याप्त रहा। इस काल में Mangol मूर्ति पूजक थे तथा विभिन्न प्रकार के देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। चंगेज खां के नाम में लगे खां शब्द से यह भ्रम नहीं होना चाहिए कि वह मुसलमान था। Mangol कबीलों के मुखिया को आदिकाल से ही खां या खान कहा जाता था। एक बार तुर्क सरदार बूमिन ने मंगोलों के किसी बड़े नेता को पराजित किया था, तब तुर्कों ने भी खान उपाधि धारण की और तब से तुर्क मुखिया भी अपने नाम में खां अथवा खान लगाने लगे, जिसका व्यवहारिक अर्थ राजा अथवा मुखिया होने से था। वर्तमान समय में भारत, बांग्लादेश एवं पाकिस्तान में अधिकांश लोग खां शब्द का अर्थ मुसलमान होने से मानते हैं, किंतु Mangol एवं तुर्क सरदार उस समय से अपने नाम में खां लगाते थे जब इस्लाम का उदय भी नहीं हुआ था। चूँकि कालांतर में मध्य एशिया के तुर्कों एवं मंगोलों ने इस्लाम अंगीकार कर लिया था, इसलिए मध्य एशिया एवं दक्षिण एशिया के लोगों में यह धारणा बन गई कि खान होने का अर्थ मुसलमान होना है। दुनिया में ऐसे बहुत से देश हैं जहाँ के मुसलमान अपने नाम में खां नहीं लगाते। इसका कारण यह है कि उन देशों के लोग मुसलमान बनने से पहले तुर्क अथवा Mangol नहीं थे और उस देश के लोगों को तुर्कों अथवा मंगोलों ने मुसलमान नहीं बनाया था। बारहवीं शताब्दी के अंत एवं तेरहवीं शताब्दी के आरंभ में उत्तरी चीन में किन वंश के चीनी सम्राटों का शासन था? चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने किन साम्राज्य के विरुद्ध विद्रोह करके स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया तथा किन सम्राट को परास्त करके उसकी राजधानी पेकिंग पर अधिकार कर लिया? उत्तरी चीन के पश्चिम में उस समय तुर्क जाति का एक शक्तिशाली साम्राज्य विद्यमान था, जिसकी राजधानी खीवा थी। चंगेज खां की सेनाओं ने इस तुर्क साम्राज्य पर भी आक्रमण किया।
तुर्क जाति के लड़ाके Mangol जाति के लड़ाकों के समक्ष नहीं टिक सके और खीवा का तुर्क साम्राज्य चंगेज खां के अधीन हो गया। अब चंगेज खां पेकिंग तथा खीवा के दो विशाल साम्राज्यों का स्वामी था। अगली कड़ी में देखिए, मुस्लिम राज्यों में चंगेज खां ने अधिक विनाश किया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।